नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। पति और पत्नी का रिश्ता बहुत ही खट्टा मीठा होता है। कभी इसमें तकरार होती है तो कभी इतना प्यार होता है कि बस लगता है ज़िंदगी यहीं ठहर जाए। इसके लिए ज़रूरी है कि पति पत्नी के रिश्ते को बरकरार रखने के लिए उनमें धैर्य हो और एक दूसरे पर विश्वास हो, ताकि ज़िंदगी में आने वाली किसी भी मुसीबत से वो हार न मानकर बल्कि उसे पार करके अपनी खुशी को और बड़ा कर सके। कई पत्नियां ये सोचती है कि बस उनका पति उनकी बात सुने, अपनी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा समय उसे दे। कुछ घरों में अक्सर महिलाएं अपने पति के गुस्से के कारण अथवा किसी अन्य कारण से परेशान रहती है। पति का क्रोध तो मानो किसी न किसी बात को लेकर हर वक्त उनके नाक पर ही रहता है। न जाने कब किस बात को लेकर लड़ाई झगड़ा कर देते हैं। अगर आप भी अपने पति के गुस्से और स्वभाव के कारण परेशान हैं तो आप भी इस उपाय को अपनाकर अपने पति को काबू में कर सकते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि जो कोई युवा लड़का लड़की यह वीडियो देख रहे हैं ताकि वह अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के ऊपर ये उपाय करे उसको अपने वश में करने के लिए, तो कृपा करके ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि जो भी रिश्ता vashikaran से शुरू होता है वह रिश्ता आगे बिल्कुल भी नहीं चल सकता। तो कृपा करके आप किसी भी तरह के vashikaran अपने प्रेमी या प्रेमिका पर बिल्कुल भी मत कीजिएगा। आमतौर पर पति पत्नी का रिश्ता ऐसा होता है जिसमें दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत होती है। दोस्तों, एक छोटा उपाय करना है। यह उपाय पत्नी भी पति के लिए कर सकते हैं और पति भी पत्नी के लिए कर सकते हैं। यह उपाय करने से आपके पति आपके वश में हो जाते हैं, वह आपको मान सम्मान देने लगते हैं, आपकी बात मानने लगते हैं, वह आपसे दूर नहीं भागेंगे बल्कि आपकी बात जरूर सुनेंगे। तो दोस्तों, उपाय बताता हूँ। रविवार को आपको लाल रंग का कनेर का फूल लेकर आना है और अगर आपको लाल रंग का फूल कहीं भी नहीं मिला तो आप पीले रंग का फूल भी ला सकते हैं। कनेर के फूल से किया हुआ vashikaran या सम्मोहन आसानी से हो जाता है और यह बहुत ही प्रभावशाली भी होता है। रविवार को लाल रंग का कनेर का फूल तोड़ के लेकर आना है और बाद में इसे घिस देना है। आप इसे कूट भी सकते हैं। आप चाहे तो कूटने के लिए साफ पत्थर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर ये एकदम पेस्ट की तरह बनने लगेगा। उसके बाद इसमें थोड़े चंदन मिलाकर इसे एक छोटी सी डिब्बी में रख देना है, जिससे कि यह पूजा पाठ को जो टीका लगाते हैं उस तरह का बन जाए। इस तरह से यह एक टीके का घोल बन जाएगा। फिर ये टीका रविवार के दिन ही आप अपने पति को प्यार से लगा दीजिए। यह उपाय पति भी अपने पति के लिए कर सकते हैं। इससे आप लोगों एक दूसरे को समझने लगेंगे और जो कमी आ रही थी वो कमी दूर होने लगेगी। और खुद से भी उनके साथ प्यार से रहने का व्यवहार कीजिए, इससे आप लोगों के बीच समझदारी बढ़ेगी। वो जो आपको छोड़कर भाग जाते थे वह भागेंगे नहीं बल्कि आपके साथ बैठना पसंद करेंगे। आपकी बातें सुनना, आपके साथ रहना वह जरूर पसंद करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री कृष्ण।